सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पे मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं कुमारी प्रियंका आ गई हूँ कक्षा तीन की हिंदी व्याकरण लेकर। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने बात की थी भाषा के बारे में, है ना? मैंने आपको बताया था भाषा किसे कहते हैं, ठीक है? तो आपको मैंने बताया था कि भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से हम अपने विचार एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, ठीक है? भाषा दो प्रकार के होते हैं, लिखित भाषा और मौखिक भाषा। लिखित भाषा वह है जिसमें हम अपने विचार लिखकर दूसरों तक पहुंचाते हैं और मौखिक भाषा में हम अपने विचार बोलकर दूसरों तक पहुंचाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है? भारत में अनेक भाषाएँ बोली जाती है। हमारे भारत देश में अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं। आपको पता होगा हिंदी भाषा हमारी राजभाषा भी है, साथ ही हमारी राष्ट्रभाषा भी है ना? तो हिंदी भारत की राजभाषा है। भारत के अधिकांश हिस्से में लोग हिंदी भाषा का ही प्रयोग करते हैं। साथ ही कई जगह ऐसे हैं जहाँ पे कई प्रकार की अन्य प्रकार की भाषाएँ प्रयोग की जाती हैं, ठीक है? जैसे उड़िया, मैथिली, मलयालम, बंगाली, असमिया, संस्कृत, मराठी, तमिल, सिंधी, पंजाबी, तेलुगु, कश्मीरी, गुजराती, कन्नड़, उर्दू, है ना? ये अलग अलग जगहों पर अलग अलग प्रकार की भाषाएँ प्रयोग की जाती हैं, ठीक है बच्चों? अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या है, ठीक है? अब हमें पढ़ना है लिपि के बारे में कि लिपि किसे कहते हैं। किसी भाषा को लिखकर प्रकट करने के लिए कुछ चिन्ह निश्चित कर लिए जाते हैं। ये चिन्ह संबंधित भाषा के वर्ण कहलाते हैं, ठीक है? इन चिन्हों अथवा वर्णों को लिखने की विधि लिपि कहलाती है। अब जैसे हम सभी हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं तो हम लिख भी पाते हैं, तो कैसे लिख पाते हैं बच्चों? तो लिपि के माध्यम से, है ना? ये एक प्रकार की विधि है जिसमें हम वर्णों का प्रयोग करके, है ना, लिखते हैं। तो हम कह सकते हैं किसी भाषा को लिखकर प्रकट करने के लिए कुछ चिन्ह निश्चित किए गए हैं, है ना? ये चिन्ह संबंधित भाषा के वर्ण कहलाते हैं। इन चिन्हों या वर्णों को लिखने की विधि को, लिखने की जो विधि है उसे हम लिपि कहते हैं, ठीक है बच्चों? संसार में अनेक भाषाएं पाई जाती हैं। प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि है जिसे उसका नाम दिया गया है। देखो, इस संसार में अनेक प्रकार की भाषाएं पाई जाती हैं।
अनेक प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं। प्रत्येक भाषा की अपनी अपनी लिपि होती है। जैसे कोई अगर पूछे आपसे कि हिंदी की लिपि का क्या नाम है बच्चों, तो हिंदी की लिपि का नाम देवनागरी है। संस्कृत की लिपि का नाम भी देवनागरी है। उर्दू की लिपि का नाम फ़ारसी है, है ना। पंजाबी की लिपि का नाम गुरुमुखी है। अंग्रेजी की लिपि का नाम रोमन है, है ना। तो इस प्रकार से लिपि का नाम है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है व्याकरण। व्याकरण हम किसे कहते हैं, ठीक है। व्याकरण क्या होता है? तो व्याकरण वह शास्त्र है जिससे हम भाषा के शुद्ध अशुद्ध रूपों के बोध के बारे में हमें पता चलता है। यानी हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि व्याकरण वह शास्त्र है जिससे हम शुद्ध शुद्ध बोलना, शुद्ध शुद्ध लिखना सीखते हैं, है ना। भाषा वर्णों, शब्दों और वाक्यों से बनती है। भाषा कैसे बनती है? वर्णों, शब्दों और वाक्यों से बनती है। सार्थक शब्द समूह जब निश्चित क्रम में होते हैं तब वाक्य की रचना होती है। सार्थक शब्द समूह, है ना, सार्थक शब्द समूह का मतलब हो गया कि जब एक सार्थक समूह में, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अगर हम शब्दों को लिखेंगे तभी वाक्य बनेगा, है ना। अगर मैंने कह दिया गया, गया चला, है ना, मैंने कह दिया गया चला, तो कोई वाक्य आपको समझ में आ रहा है कि कोई यहाँ वाक्य बना है? नहीं, ये बिल्कुल अर्थविहीन है, इसमें कोई अर्थ का पता नहीं चल रहा है। वही अगर मैं बोलूँ कि राम आज आया था लेकिन वह अपने घर चला गया, है ना, तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि एक सार्थक क्रम में, एक निश्चित क्रम में शब्दों को सजाया, तो फिर आपको ये वाक्य समझ में आ गया कि राम आज आया था लेकिन वह चला गया अपने घर, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं सार्थक शब्द समूह जब निश्चित क्रम में होते हैं तब वाक्य की रचना होती है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में मैं फिर आऊँगी आपके लिए व्याकरण लेकर। धन्यवाद।